हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका Go4Prep की इस नई क्लास में। और आज हम p block के तत्वों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि आवर्त सारणी को चार ब्लॉक्स में बांटा गया है, S, P, D and F में। तो जो p block है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और गवर्नमेंट एवं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इस ब्लॉक से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, जिनकी चर्चा हम आज की इस वीडियो में करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों पृथ्वी एक ऐसा स्थान है जिस पर विभिन्न प्रकार के तत्वों का भंडार पाया जाता है। पृथ्वी पर कई प्रकार के तत्व पाए जाते हैं और इन तत्वों के रासायनिक और भौतिक गुण अलग अलग होते हैं। दोस्तों किसी भी तत्व में दो तरह के गुण पाए जाते हैं, एक होता है रासायनिक गुण और दूसरा होता है भौतिक गुण। दोस्तों इन विभिन्न प्रकार के तत्वों के कारण किसी एक तत्व के भौतिक या रासायनिक गुणों का अध्ययन करना आसान नहीं है। इन सभी तत्वों के अलग अलग भौतिक और रासायनिक गुणों के आधार पर इन्हें एक सारणी के रूप में रखा गया है ताकि इन तत्वों का अध्ययन करना आसान हो सके। दोस्तों इस सारणी को हम आवर्त सारणी कहते हैं। दोस्तों इस आवर्त सारणी में तत्वों को रखने के लिए चार ब्लॉक हैं और वो ब्लॉक कौन कौन से हैं? S block, P block, D block और एफ ब्लॉक। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि p block के तत्व कौन कौन से हैं, अर्थात p block के एलिमेंट्स। दोस्तों तत्वों के वर्गीकरण की आधुनिक आवर्त सारणी में तेरह से अठारह वर्गों में रखे गए तत्वों को p block के तत्व कहते हैं। अर्थात जो तत्व तेरह से अठारह वर्ग में रखे गए हैं उनको हम p block के तत्व कहते हैं, क्योंकि इन वर्गों के प्रत्येक तत्व के कक्षक का अंतिम इलेक्ट्रॉन p उपकोष में भरा जाता है। इनका जो अंतिम इलेक्ट्रॉन होता है वो p उपकोष में जाता है, इसलिए इन्हें p block के तत्व भी कहते हैं। दोस्तों ये आपकी आवर्त सारणी है और ये जो आपका पोर्शन है ये आपका p block के एलिमेंट्स हैं। अगर इनको अलग किया जाए तो ये ऐसे दिखता है, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अट्ठारह। तो ये इसके तत्व हैं। दोस्तों आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं p block के तत्वों के बारे में। दोस्तों जो p block के एलिमेंट होते हैं इनमें प्रत्येक तत्व में प्रवेश करने वाला अंतिम इलेक्ट्रॉन p उपकोष में जाता है। इनका जो बाह्यतम कोश होता है उसका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P एक से लेकर छः तक होता है, अर्थात ये N P one, N P two, N P three, dot dot N P six तक हो सकता है। दोस्तों हीलियम में अंतिम इलेक्ट्रॉन एस उपकोष में रखा जाता है, फिर भी इसे p block के तत्वों के साथ अठारहवें वर्ग में रखा गया है। दोस्तों p block के तत्वों में धातु, अधातु तथा उपधातु अर्थात metals, non metals and metalloids तीनों ही प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि p block के तत्वों में कौन कौन से प्रकार के तत्व पाए जाते हैं तो आपका उत्तर होगा धातु, अधातु और उपधातु।
दोस्तों p block के तत्वों में अधातु तत्वों की संख्या सबसे ज़्यादा है। अगर आपसे पूछा जाए कि किस प्रकार के तत्वों की संख्या सबसे ज़्यादा है तो इसका उत्तर होगा अधातु। दोस्तों आवर्त सारणी के पी खंड में कुल छह वर्ग हैं। आइए दोस्तों जानते हैं कि p block के तत्वों के मुख्य तत्व कौन कौन से हैं। तो अगर हम धातुओं की बात करें तो धातुओं में aluminium, gallium, indium, thallium, tin जिसका कि एस एन होता है सिंबल, लेड, पीबी, बिस्मथ। और अगर अधातुओं की बात करें तो अधातुओं में carbon, nitrogen, oxygen, phosphorus, sulphur, selenium. दोस्तों अगर हेलोजेंस की बात करें तो हेलोजेंस में फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। और अगर उपधातुओं अर्थात मेटलॉइड्स की बात करें तो इसमें boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, polonium. और अगर अक्रिय गैसें जिनको कि नोबल गैसेस कहते हैं इनकी बात करें तो इसमें neon, argon, krypton, xenon, radon आते हैं। तो दोस्तों ये तो थे जो p block के प्रमुख तत्व हैं। आइए जानते हैं कि p block तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे होता है। तो जो दोस्तों इनका जो बाहरी कोश का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वो N S two N P one से लेकर सिक्स तक होता है, ये हमने आपको पहले ही बताया है। तो जो ग्रुप थर्ड थर्टीन में आते हैं उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P one, fourteen वाले का N S two N P two, fifteen का N S two N P three, sixteen का N S two N P four, seventeen का N S two N P five और एटीन का N S two N P six होता है। दोस्तों हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और हम I S S S C bank से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस और आंसर्स अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रहे हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि वो जानकारी आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। इसके अलावा गवर्नमेंट एवं कॉम्पिटेटिव एग्जाम संबंधित किसी भी मटेरियल के लिए आप हमारी website W W W dot go for prep dot com visit कर सकते हैं। Thanks for watching this video.